तमाम विद्यार्थियों का एक बार पुने DR रहड बायलोजी क्लासेज में स्वागत है आज का अपना सेसन रहने वाला है Special DLAIR First Year के पेपर के बारे में तो सभी विद्यार्थियों को पता है कि Special DLAIR First Year में कुल 6 पेपर होते हैं जिन में से दो पेपर सभी स्ट्रिम के विद्यार्थियों के कॉमन होते हैं और बाकी चार पेपर स्ट्रिम के इसाब से अलग लग होते हैं तो आज हम जानकर रिप्टाप्ट करते हैं कि Hearing Impairment अर्थात HI में कौन-कौन से पेपर होते हैं पहला पेपर जो है Introduction to Disabilities यह पेपर HI, VI और ID के सभी विद्यार्थियों का कॉमन होता है अर्थात यह पेपर सभी स्ट्रिम के विद्यार्थियों के लिए अनिवारिये हैं सेगिंड पेपर की बात करें तो यह Fundamentals of Hearing Impairment and Audiological Management करता है जो केवल HI Stream के विद्यार्थियों को ही देना अनिवार्य है HI Stream के विद्यार्थियों का तीसरा पेपर Language and Communication के नाम से होता है और चोथे पेपर की बात करें तो HI, VA और ID सभी स्ट्रिम के विद्यार्थियों का यह पेपर कॉमन रहता है जिसे हम Child Development and Learning के नाम से जानते हैं HI Stream के विद्यार्थियों का पांचवा पेपर Fundamentals of Speech and Speech Teaching का रहने वाला है छटा और अन्तिम पेपर जो HI Stream के विद्यार्थियों का है उसे हम Curricular Studies and Adaption for Children with Hearing Impairment के नाम से जानते है तो HI Stream के विद्यार्थि इन 6 सब्जेक्ट का अच्छे से अध्यान करके बहतरीन स्कोर प्राप्त कर सकते हैं Special BL8 तथा Special BL8 से समंदीत जानकारी के लिए आप YouTube चैनल DR. राहड बाइलोजी को सब्सक्राइब करें अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक तथा सेर जरूर करें धन्यवाद चैहिंग जैबार वंदे मातरम